Hello friends, welcome to Chopra's kitchen. आज मैं आपको hari mirch ka achar बनाना बताऊंगी। इसके लिए मैंने लगभग आधा किलो हरी मिर्च ली थी और इसको मैंने अच्छे तरीके से धो लिया था और 4-5 दिन मैंने इसको धूप में दिखाया है, तो ये इस तरीके की हो गई है धूप में दिखने के बाद। अब क्या करेंगे, इसका डंठल मैं यहाँ से काट दूँगी और इसको बीच में से इस तरीके से चीरा लगा दूँगी। इसी तरीके से मैं जितनी भी हरी मिर्च है सबको चीरा लगा दूंगी, इसका डंठल हटा के। देखिए कितनी अच्छी तरीके से सूख चुकी हैं ये, इसमें पानी अब बिल्कुल भी नहीं है, तो ये हमारे काफ़ी दिन तक चल जाएंगी, ख़राब नहीं होंगी। इस तरीके से हम इसको बीच में से चीरा लगा देंगे। और इसके लिए मैंने मसाला लिया है, ये 4 छोटे चम्मच मैंने सरसों उसको पीस लिया था, सौंफ 4 छोटे चम्मच उनको अच्छी तरीके से पीस लिया था, ये मेथी थोड़ी दरदरी मैंने पीसी है, ये हमारी 3 ली है मैंने मेथी 3 टीस्पून, और 2 टीस्पून मैंने हल्दी पाउडर लिया है और लगभग 3 टीस्पून मैंने नमक लिया है और ये 200 ग्राम लगभग मैंने तेल लिया है। अब इन सबको मैं एक बाउल के अंदर मिक्स कर दूंगी सारे मसाले को। ये नमक अभी थोड़ा सा मैंने छोड़ दिया है, अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। ये स्पून से मैंने अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया है। इसके अंदर थोड़ा सा हम ये सरसों का तेल डालेंगे ताकि जो हमारा मसाला अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए। थोड़ा सा और इसमें डालेंगे हम। लगभग मैंने इसके अंदर 2 या 3 स्पून मैंने इसके अंदर सरसों का तेल डाला है ताकि जो हमारा मसाला है वो अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए। अब ये हमारा इस तरीके से करने से जो हम मिर्च के अंदर भरते हैं ना, तो वो अच्छी तरीके से भरा जाता है, रूखा रूखा नहीं रहता है। और जो तेल है इसके अंदर मसाले के अंदर जो डला हुआ है वो अंदर से मिर्च को ख़राब नहीं होने देगा, उसको प्रिजर्व करके रखेगा। तो ये हमने अच्छी तरीके से इसे मिक्स कर लिया है। अब ये जो हमारा थोड़ा सा 1 टीस्पून हमने लगभग छोड़ दिया था, इसको भी हम इसमें मिक्स कर देंगे। नमक क्योंकि हरी mirch ka achar बना रहे हैं तो उसमें नमक थोड़ा सा तेज़ ही अच्छा लगता है और नमक हम डालते हैं तो वो थोड़ा प्रिजर्व भी रहता है।
अब देखिए इसके अंदर हमने लगभग 4-5 टीस्पून हमने इसके अंदर सरसों का तेल डाला है, ताकि जो हमारा मसाला है वो अच्छी तरीके से इस तेल के अंदर मिक्स हो जाए। अब हम इस मसाले को इस मिर्च में अच्छी तरीके से पूरा पूरा भरेंगे। अब ये हमको हाथ से करना पड़ेगा। इसको हम इस तरीके से भर लेंगे पूरा अच्छी तरीके से। हम इसको मसाले से फिल कर लेंगे। अब ये देखिए हमारा मिर्च अच्छी तरीके से फिल हो गई है। हम चाहें तो इस मिर्च के 2 टुकड़े भी कर सकते हैं। हम अगर जो चाहते हैं कि हमें छोटी मिर्च साइज़ में थोड़ी छोटी हो तो इसके 2 टुकड़े भी कर सकते हैं। अगर जो हम चाहें तो सेम साइज़ भी रख सकते हैं। इसी तरीके से जितनी भी मिर्चें हैं हमारी, हम उसको अच्छे तरीके से मसाले से फिल कर देंगे। बस इसे बनाते हुए हमें इस बात का ध्यान रखना है कि पानी का हाथ नहीं लगना चाहिए। अब देखिए हमने जितनी भी हरी मिर्च थी उसको अच्छी तरीके से फिल कर लिया है और काफ़ी अच्छे तरीके से फिल किया है, क्योंकि मसाला भी हमारा काफ़ी सारा था। तो अब हम इसको एक कंटेनर में रख देंगे। कंटेनर बिल्कुल साफ़ सूखा हुआ होना चाहिए। इसके अंदर हम इसे रख देंगे। देखिए इसमें ये हमारा थोड़ा सा मसाला हमारा बच गया था, इसको हम वेस्ट नहीं करेंगे। अब इसको हम इसी के अंदर डाल देंगे। ये भी हम इसी कंटेनर में डाल देंगे। अब इसके अंदर हम इसको अच्छी तरीके से स्पून से दबा लेंगे कि हमारा अच्छी तरीके से ये दब जाए। अब इसके अंदर हम ये जो सरसों का तेल बच गया था इसको हम इसके अंदर डाल देंगे। चारों तरफ से इस तरीके से इसे डालेंगे। और हमारा जो तेल है वो कम से कम जितनी हमारी मिर्चें हैं, लगभग इतनी मिर्च है, तो तेल हमारा थोड़ा सा एक लेयर इससे ऊपर होना चाहिए। तो ये अचार हमारा किसी भी हालत में ख़राब नहीं होगा। और इसको हम इसको करने के बाद 2-3 दिन धूप में दिखा देंगे तो बिल्कुल हमारा अचार बिल्कुल अच्छे से तैयार हो जाएगा, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। तो तेल हमें थोड़ा सा इसमें और डालना है क्योंकि लेयर अभी हमारी बनी नहीं है। मैं ऐसे डायरेक्ट डाल देती हूँ। अब ये हमारा अचार बनके तैयार है और अब हम इस mirch ka achar बनके तैयार है और इसको हम अच्छी तरीके से कवर कर देंगे और 2-4 दिन हम इसे धूप में दिखाएंगे तो ये अचार हमारा 1 साल तक ख़राब नहीं होगा। और अगर जो वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। Thank you very much.